दोस्तों, welcome to my YouTube channel. आज हम blue pottery के बारे में पढ़ेंगे। 1974 में पद्म श्री से सम्मानित किया गया था कृपाल सिंह शेखावत को, जिन्हें blupottery का जादूगर भी कहा जाता है। Jaipur की नील मृदभांड या blupottery प्रसिद्ध है। इसमें परंपरागत हरे व नीले रंग का प्रयोग होता है। इसमें कौन से रंग का प्रयोग होता है? हरे और नीले रंग का। यह कला अकबर के समय ईरान से लाहौर आई। सबसे पहले ये कला कहाँ से आई गई थी? अकबर के समय में ईरान से लाहौर आई। इसके बाद Jaipur के महाराजा राम सिंह प्रथम, अब देखिए इस अकबर के बाद किसने, कौन लेके इसे आया कि Jaipur के महाराजा, Jaipur के महाराजा राम सिंह प्रथम लाहौर से इसे कहाँ लाए? Jaipur ले आए। राम सिंह प्रथम कहाँ से कहाँ तक लाए थे इसे? लाहौर से Jaipur. और अकबर ने क्या कहाँ से कहाँ लाए थे? ईरान से लाहौर। इस कला का सर्वाधिक विकास, अब देखिए इस कला का सबसे अधिक विकास अगर हुआ है तो किसके काल में हुआ है? तो महाराजा राम सिंह द्वितीय के समय में हुआ है। इस कला का सर्वाधिक विकास किसके समय हुआ है? महाराजा राम सिंह द्वितीय के समय हुआ। उन्होंने चूड़ामन एवं कालूराम, चूड़ामन एवं कालूराम कुम्हार को इस कला को सीखने के लिए कहाँ भेजा था? दिल्ली भेजा था। इस कला में चीनी मिट्टी के बर्तनों पर नक्काशी का कार्य किया जाता है। अब blupottery किस पे बनाई जाती है? चीनी मिट्टी के बर्तनों के ऊपर बनाई जाती है। देखिए जैसा आप इस पिक्चर में देख सकते हैं ये blupottery है। अब इसमें एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसमें कितने रंगों का प्रयोग किया जाता है, तो ये आपको पता होना चाहिए कि इसमें 25 रंगों का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट देखिए पॉटरी, मिट्टी के बर्तन बनाने की कला को क्या कहा जाता है? पॉटरी कहा जाता है। और blupottery Jaipur की फेमस है। विश्व में blupottery का जन्म स्थल, अब देखिए पूछा जाएगा क्वेश्चन कि विश्व में blupottery का जन्म स्थल कहाँ से है, तो ये आपको पता होना चाहिए कि पर्शिया दशमिक ईरान से है। नेक्स्ट है अकबर। भारत में इस कला का प्रथम प्रचलन इस मुगल शासक के समय हुआ। अब ये पूछा जा सकता है आपसे कि किस मुगल शासक के समय में blupottery का प्रचलन प्रारंभ हुआ था, तो आपको बताना है अकबर।
नेक्स्ट है, राजस्थान में blupottery का आरंभ आमेर के मानसिंह प्रथम के शासनकाल में सोलहवीं शताब्दी में हुआ, जो लाहौर से इसे कहाँ लाए थे? Jaipur लेके आए थे। सवाई राम सिंह द्वितीय, blupottery का सर्वाधिक विकास, अब सबसे ज़्यादा विकास हुआ था सवाई राम सिंह द्वितीय के काल में और आमेर के शासक के समय में हुआ था। इसमें नीले, हरे, मटियाला व तांबाई रंग विशेष रूप से काम में लिया जाता है। blupottery से मुल्तानी मिट्टी, हरा कांच, कार्बोनेट गोंद व क्वार्टर्स के बर्तन बनाए जाते हैं। अब सबसे इम्पॉर्टेंट है देखिए कृपाल सिंह शेखावत, इनका जन्म स्थल कहाँ है? तो ये सीकर जिले के मऊ स्थान में इनका जन्म हुआ था और blupottery के प्रसिद्ध कलाकार माने जाते हैं और 1974 में पद्मश्री से इन्हें अलंकृत भी किया गया। अब blupottery पे 25 रंगों का प्रयोग, यानी सबसे ज़्यादा रंगों का प्रयोग किसने किया था? कृपाल सिंह शेखावत ने किया था। इसीलिए इन्हें blupottery के जादूगर भी कहा जाता है। देखिए ये आपको देखने में पता चल जाएगा कि कितना खूबसूरत तरीके से blupottery के अंदर कारीगरी की जाती है और ये बहुत ही खूबसूरत लगती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।